नमस्कार, आज हम बात करेंगे अपने आइलैंड्स के बारे में और जिसमें हम ज़्यादा अपना कंसंट्रेशन रखेंगे Andaman एंड निकोबार पे। हमारे पास दो ही मतलब प्रोमिनेंट आइलैंड है, ऐसे तो आइलैंड बहुत सारे हैं, लेकिन प्रोमिनेंट जो आइलैंड है हमारा लक्षद्वीप और Andaman निकोबार। तो आज हम बात करेंगे स्पेशली Andaman निकोबार में। 2022 में ना 2022 में भारत सरकार ने ये सोचा कि Andaman निकोबार को एकदम लार्ज स्केल पे इंफ्रास्ट्रक्चर वगैरह ज़बरदस्त बिल्ड करके उसको बहुत अच्छे बेहतरीन तरीके से डेवलप किया जाए। और उसके लिए उसने कॉर्पस रखा था 72,000 करोड़ का, 72,000 करोड़ का, जिसमें इसका मेन मकसद था कि वहां पर एक इंटरनेशनल एयरपोर्ट बनाया जाए और मल्टी ट्रांजिट सिस्टम, मतलब कि जिधर से भी शिप आए वहां पे स्टे करे और कंटेनर के लिए जगह, कंटेनर वगैरह के लिए रखने के लिए गोदाम वगैरह सारा चीज़ ज़बरदस्त पोर्ट वगैरह बना करके बहुत बेहतरीन तैयार किया जाए, जिसके लिए इसको ज़रूरत थी कम से कम 16,000 एकड़ की, 16,000 एकड़ ज़मीन का। लेकिन कुछ इकोलॉजिस्ट और इन्वायरमेंटलिस्ट ने केस कर दिया हमारा, मतलब कंप्लेन कर दिया NGT में, और NGT ने इस पर फिलहाल के लिए स्टे लगा दिया है। रेदर इस मतलब स्टे लगा दिया है, जबकि environment मिनिस्ट्री से इस प्रोजेक्ट के लिए पूरी तरह से क्लियरेंस थी। और ये दबाव है, मतलब स्ट्रेटेजिकली इसलिए मैं बोल रहा हूँ क्योंकि चाइना का ना इंटरफेरेंस इंडियन ओशन में बहुत बढ़ रहा है, तो उसको टेकल करने के लिए आपको हम मैप में दिखाएंगे। जैसे आप देखिएगा इसके ऊपर में ना ये कोको चैनल है, कोको चैनल के ऊपर में ना एक कोकोस आइलैंड है। कोकोस आइलैंड ना एज ए गिफ्ट के तौर पे पंडित जवाहरलाल नेहरू हमारे प्रथम प्रधानमंत्री ने उसको म्यांमार को गिफ्ट कर दिया था। अब म्यांमार क्या किया है कि चाइना के थ्रू वहां पे कंस्ट्रक्ट कर रहा है। तो गवर्नमेंट ये सोच रही थी 2022 में ही कि हम इसको पूरी बेहतरीन तरीके से डेवलप कर देंगे, और डेवलप करने के बाद क्या होगा कि एक तो, मतलब एक तो हमारे आर्मी के लिए ऑलरेडी यहाँ पे आर्मी रहती है, बट इंफ्रास्ट्रक्चर हम जबरदस्त बना देंगे और एयरपोर्ट ऐसा बनाएंगे जो डुअल पर्पस का होगा, सिविलियन भी जाएंगे और वहाँ पे वो आर्मी के लिए भी काम करेगी, मतलब हमारे एयरफोर्स के लिए भी काम करेगी। और ये पूरा एडमिनिस्ट्रेशन जो होगा, जो भी चीज़ वहाँ पे डेवलप किया जाएगा, उसका कंट्रोल जो है नेवी को दे दिया जाएगा। ये प्रोग्राम था, फिलहाल इस पर स्टे लगा चुकी है NGT. तो आगे बढ़ने से पहले थोड़ा हम पहले NGT के बारे में जान लेते हैं। तो NGT जो है नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल, ये काफ़ी नई है, मतलब 2010 में ही 2010 में ही इसका इस्टेब्लिशमेंट हुआ। और ये बात याद रखिएगा, इंडिया वर्ल्ड का तीसरा कंट्री है जिसने environment के लिए, मतलब environment के प्रोटेक्शन के लिए एक ट्रिब्यूनल बनाया है और उसका एक बॉडी बनाया है NGT. और पहला कंट्री कौन है? पहला कंट्री है आपका न्यूजीलैंड, न्यूजीलैंड, और दूसरा है आपका ऑस्ट्रेलिया, ऑस्ट्रेलिया। ये दोनों जो हैं, दोनों जो हैं ओसेनिया कॉन्टिनेंट में रहते हैं, और तीसरा है आपका इंडिया। तो इंडिया NGT मात्र तीन देश हैं दुनिया में जिसने जो environment के प्रति इतना कॉन्शियस है कि उन्होंने उसको टेकल करने के लिए अलग एक बॉडी बनाई हुई है। तो हमारी बॉडी का क्या नाम है? NGT. और ये national tribunal act, national green tribunal act 2010 के तहत एक बॉडी बनाई गई जिसको हम ग्रीन ट्रिब्यूनल के नाम से जानते हैं। इसका जो हेड ऑफिस है ना, हेड ऑफिस है वो है आपका दिल्ली में, दिल्ली में हेड ऑफिस है। तो ये हेड ऑफिस है दिल्ली में, तो ये नॉर्दर्न ब्रांच की तरह भी काम करता है।
नॉर्दर्न, नॉर्दर्न ब्रांच की तरह भी काम करता है। तो उससे नॉर्दर्न होगा तो इसका सदर्न भी होना चाहिए। तो सदर्न आपका तमिलनाडु चेन्नई में है, चेन्नई में है। देखिए इसका हेडक्वार्टर कहाँ है? दिल्ली। और दिल्ली वाला जो है नॉर्दर्न ब्रांच, नॉर्दर्न ब्रांच की तरह काम करता है। तो इसका साउथ में भी एक ब्रांच होना चाहिए। तो साउथ में कहाँ है? तमिलनाडु के चेन्नई में। तो वेस्ट में भी होना चाहिए, तो वेस्ट में है आपका पुणे में। वेस्ट में कहाँ है? पुणे में। तो ईस्ट में भी होना चाहिए, तो ईस्ट में है आपका कोलकाता में, कोलकाता, कोलकाता। अब देखिए north south west east, north south east west चारों तरफ कर दिए। और सेंटर कहाँ गया? तो सेंटर का है भोपाल में, भोपाल में। तो NGT के कितने ब्रांचेज हैं? पांच। Southern branch Chennai, northern branch Delhi. वो दिल्ली क्या है? हेडक्वार्टर भी है, मतलब ये नॉर्दर्न एरिया के बारे में देखेगा, मतलब आप कहीं भी जाकर के इस, इसके कंप्लेन कर सकते हैं। और इसका जो गवर्निंग बॉडी होती है उसके मेंबर कहाँ से आते हैं? तो कोई भी इसका जो हेड होगा वो सुप्रीम कोर्ट का रिटायर्ड जज ही होगा, पहली बात। दूसरी, उनके जो जूनियर होंगे या कलीग होंगे हेड के, क्योंकि एक आदमी से तो मेंटेन होगा नहीं ना, अगर चार चार पाँच पाँच मेंबर भी होंगे तो बीस पच्चीस चाहिए, तो वो कहाँ से होंगे? तो वो हाई कोर्ट के रिटायर्ड जज होंगे। ये बात हो गई। तो इसमें काम कौन करेगा? हाई कोर्ट के जज और हाई कोर्ट के सुप्रीम कोर्ट के रिटायर्ड जज और हाई कोर्ट के रिटायर्ड जज। तीसरा, जब इन्वायरमेंटल, इन्वायरमेंट इशू पे ये बात करती है तो जाहिर सी बात है एक्सपर्ट्स होने चाहिए। तो एक्सपर्ट्स वैसे सेलेक्ट किए जाएंगे जो कम से कम पंद्रह साल का एक्सपीरियंस रखते हो फील्ड वर्क का। जैसे यहाँ पे हम लोग को इशू क्या है? मेरीन इकोसिस्टम का। तो मेरीन इकोसिस्टम का जितने भी एक्सपर्ट उसमें होंगे वो कम से कम फील्ड वर्क में पंद्रह साल का एक्सपीरियंस रखते होंगे, तो वैसे भी मेंबर को रखा जाता है जो प्रोमिनेंट इकोलॉजिस्ट हों, इन्वायरमेंटलिस्ट हों या ओशियनोलॉजिस्ट हों, तो उनको इसमें एक्सपर्ट के तौर पे रखा जाता है। तो ये आपका NGT का सेटअप है। अब ये तो बात हो गई NGT की। अब थोड़ा Andaman Nicobar आइलैंड के बारे में बात कर लेते हैं। तो Andaman Nicobar आइलैंड जो है ना आपका <clears throat> bay of Bengal, bay of Bengal में पड़ता है। देखिए Andaman Andaman आइलैंड ऊपर है, उसके बाद आता है टेन डिग्री चैनल, नीचे आता है Nicobar आइलैंड। और सबसे जो इसका लास्ट वाला पॉइंट है उसको हम लोग बोलते हैं इंदिरा पॉइंट। इंदिरा पॉइंट अभी हाल फिलहाल में आपको जो जानने वाली चीज़ है, अभी हाल फिलहाल में क्या है कि जो ये ग्रेटर, ग्रेटर और northern Andaman, middle Andaman, south Andaman, तो साउथ Andaman में ही, साउथ Andaman में ही इसकी आपका कैपिटल है, उसका नाम है पोर्ट ब्लेयर। पोर्ट ब्लेयर के बगल में ही, पोर्ट ब्लेयर के बगल में ही एक छोटा सा द्वीप था जिसका नाम था रॉस आइलैंड। क्या नाम था? Ross island. मतलब ये मेन लैंड से हट करके यहाँ पे छोटा सा एक द्वीप था जिसका नाम था रॉस आइलैंड, उसका नाम चेंज कर दिया गया है, उसको अब जाना जाता है नेताजी सुभाष चंद्र बोस आइलैंड के नाम से। इसी साइड में दो और आइलैंड थे, मतलब मेन जो आर्किपियागो है ना उससे अलग हटके छिटपुट में आइलैंड है, तो उनमें से एक ठो का नाम था हैवलॉक आइलैंड, तो उसका नाम दे दिया गया है स्वराज आइलैंड। हेवलॉक का नाम क्या किया गया है? स्वराज आइलैंड। और स्वराज आइलैंड के नीचे एक और आइलैंड था, उसका नाम था नील आइलैंड, तो उसको चेंज करके कर दिया गया है शहीद आइलैंड। तो ये एक ठो करंट अफेयर के तौर पे इसको याद रखिएगा। और ये है आपका Andaman निकोबार। तो Andaman निकोबार में ना, Andaman निकोबार आपका दिखता कैसा है, तो इस तरह का। इसी चीज़ को बचाने के लिए मतलब नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल ने वो स्टे लगाया है। छोटा मोटा डेवलपमेंट है और यहाँ पे कुछ हमारी इथनिक ट्राइब रहती है, मतलब अगर वहाँ पे इतना लार्ज स्केल पे अगर नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल का कहना है कि ठीक है आप डेवलप करना चाहते हो, हम डेवलपमेंट के खिलाफ नहीं है, लेकिन वहाँ की जो प्रिस्टीन, वहाँ पे जानते हैं बहुत सारा जगह है ना जो अनछुआ है, मैनग्रोव के जंगल है, एवरग्रीन फॉरेस्ट है, और एवरग्रीन फॉरेस्ट में ना बहुत छोटा छोटा जनजातियाँ रहता है, जिसमें से मेन है चार। आपका ये जो है ना इधर का जो है ना ये ये है जरवार्स, अलग अलग आइलैंड पे रहते हैं, और ये है Sentinels. Sentinels ये दोनों काफ़ी हॉस्टाइल माने जाते हैं, इनसे कांटेक्ट करना काफ़ी मुश्किल होता था, लेकिन धीरे धीरे, और कितना है ये शायद सौ गो की डेढ़ सौ है, और टू टू ट्वेंटी वन के हिसाब से सेंसस जो हुआ था, और ये लोग तो और कम है, ये शायद फोर्टी सिक्स या फिफ्टी के आसपास है, मतलब बहुत कम मात्रा में है। लेकिन ये लोग क्या करते हैं, उधर का वाइल्ड बोर्स मतलब जंगली सुअर वगैरह और फिशिंग वगैरह मेन इनका एक्टिविटी है। देखिए ना, ये तीर से मछली मार रहा है, ये छोटुआ सीख रहा है अपने पापा के साथ। तो इस तरह से ये लोग रहते हैं और ये कॉन्टेक्ट ना और मिलना जुलना काफ़ी कम पसंद करते हैं। तो आपको बस नाम याद रखना है, जरवार्स और Sentinels. सेंटिनल सेंटिनल ने तो एक आदमी ना, मतलब विदेशी लोग को समझ में नहीं आता ना, एक बार मुझे याद नहीं आ रहा है, मतलब ये न्यूज़ में था कि एक विदेशी ना ऐसा मिलने चले गए और हेलीकॉप्टर से ऐसा वो लोग वहाँ पे बैठा हुआ था, वो लोग को खाना दे रहा था कि हम पहले फोटो खिंचा लेंगे, मतलब वो लोग एक्सप्लोरर होते हैं, फॉरेनर लोग तो आते हैं तो उन लोग को नया नया चीज़ देखने का मन करता है, तो <laughs> नीचे से ही तीर मार दिया, मर गए। तो इस तरह से होता है। तो ये मिलते नहीं थे, लेकिन अब स्थिति बदल गई है, इनसे कांटेक्ट हो गया है। और एक लेडीज हैं जिनका नाम है मधु मधुमाला चट्टोपाध्याय, तो उन्होंने मतलब बहुत ब्रेव दिखा करके इन लोगों से कांटेक्ट करने की कोशिश की। और गवर्नमेंट बहुत सारा, क्योंकि बहुत सारा डिजीज हो जाता है ना, इन ये लोग बहुत सारे लोग मतलब डिजीज के डिजीज से अफेक्टेड होकर के बहुत सारा मतलब सही पचास के अंदर में ऐसे ही मरते रहता है, मतलब ये लोग नेचुरली वायलेंस रहता है। तो इन लोग का मेन इशू है। बीच में ना बीसीसीआई जो हमारा क्रिकेट काउंसिल है ना, वो आठ दस दो हज़ार एक या दो हज़ार दो में जब इनसे कांटेक्ट करने की कोशिश की जा रही थी, तो बीसीसीआई उस समय उस समय वेस्ट इंडीज के बॉलर का ना बहुत नाम था। तो ये लोग क्या है ना कि हमेशा ऐसा चिड़िया ना, ऐसा कुछ इंस्ट्रूमेंट होता है इनका ट्रेडिशनल, जिससे ये लोग ऐसे भांज के ऐसे मार के चिड़िया मारा करते थे। तो बीसीसीआई ने ये कहा था कि इनको दो चार दस गो को ऐसा पकड़ करके लाएंगे और इनको बॉलिंग करना सिखाएंगे, और जो दहशत है ना वेस्ट इंडीज के बॉलरों का, उनको हम काउंटर करेंगे। लेकिन वो भी विफल रहा, क्योंकि ये आना ही नहीं चाहते और ये जंगल में रहते हैं, फूड गेदरर हैं और शिकार करते हैं फिशेस वगैरह का। तो इस तरह से ये है। तो इनके हैबिटेट के लिए बहुत बड़ा खतरा है। मतलब NGT का कहना है कि पहले आप इन लोग को स्टेबलाइज कीजिए, कांटेक्ट कीजिए, ये मेन स्ट्रीम में आए, हम लोग जैसे रहते हैं उस तरह से रहें। अभी तक ये नंगे ही रहते हैं, मतलब अच्छे से कपड़ा वपड़ा भी नहीं पहनते, तो ये सारी बातें हैं। लेकिन अब ये मिल रहे हैं, गवर्नमेंट ने इनके लिए प्लांटेशन क्रॉप भी लगाया है, जैसे नारियल ओरियल का पेड़ लगा देती है और बोलती है कि इसको खाना, तो इतना कॉन्टेक्ट हो चुका है, बदले में कुछ प्रोवाइड करते हैं हम फ्रूट्स बनाना वगैरह जब भी मिलने जाते हैं तो। तो ये है। दूसरा है ना, देखिए ये जो है ना, ये है ग्रेट अंडमानी, इनको कहा जाता है ग्रेट, ग्रेट अंडमानीज। ये बहुत स्मूथ ट्राइब है, ये बहुत जल्दी ही मेन धारा में आ गई। इनका पहनावा भी आप देख करके समझ सकते हैं। ये इनको मेडिकल इंफ्रास्ट्रक्चर सारा चीज़ इनको गवर्नमेंट प्रोवाइड करती है, ये बच्चे पढ़ते भी हैं। और ये Onge है, Onge, Onge, Onge ट्राइब, ये काफ़ी प्रिस्टीन ट्राइब है और सबसे कम यही है, सबसे कम यही है, 20-25 ही बचा हुआ है। तो ये सबसे प्रिस्टीन ट्राइब है। तो आपको याद क्या रखना है, jarwar Sentinel, ये वैरियर ट्राइब है, ये मारते हैं, मतलब मार देते हैं, जल्दी मिलते नहीं है और ये खतरनाक है। लेकिन ग्रेट अंडमानीज और Onge तो दिखते ही नहीं है, मतलब वो छिपे रहते हैं। और ये लिटिल Andaman मतलब Nicobar आइलैंड में ज़्यादा मिलते हैं, उधर ही ये रहते हैं। और ये देखिए, ये कपड़े भी नहीं पहने बच्चे वगैरह, इस तरह से कोई छिपा करके फोटो खींच लिया, वो लोग बैठा हुआ था तो। और ये लोग बहुत अच्छे से मेन धारा में आ चुके हैं। तो ये है। तो ये सब सारी चीज़ों को देखते हुए ना, ये देखिए यही है शायद मधुमिता चट्टोपाध्याय, इनके बच्चे हैं। शुरुआत में कांटेक्ट करने के बाद ये पढ़ाई लिखाई और मेन धारा मेडिकल जो भी गवर्नमेंट की योजना है उनका लाभ उठाते हैं अच्छे से। बस। तो गवर्नमेंट ने, NGT ने फिलहाल इस प्रोजेक्ट पे, डेवलपमेंट और इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट पे उसने पूरी तरह से रोक लगा दिया है। और देखिए आगे ये मतलब अभी इंफॉर्मेशन इन कंटिन्यूएशन है, तो जो रिजल्ट आएगा उस पर बात किया जाएगा। फिलहाल के लिए आपको ये याद रखना है कि Sentinel, jarwar ये दोनों वैरियर ट्राइब है, जिसमें नंबर वन पे ये आता है Sentinel, ये बहुत खतरनाक ट्राइब है। और ये आपके ग्रेट अंडमानीज और यो Onge, Onge जो है वहाँ की सबसे पुरानी ट्राइब है। इसके अलावा Andaman Nicobar के बारे में क्या आप जानते हैं, तो वहीं पे सेलुलर जेल था, काला पानी की सज़ा वहीं पे दी जाती थी। हमारे वीर सावरकर ने अपनी पूरी, सोचिए उनको मतलब कुछ लोग बोलते हैं कि उन्होंने माफ़ी मांगी, अगर गवर्नमेंट से उन्होंने माफ़ी मांगी होगी, आपको ये जानकर आश्चर्य होगा कि टू लाइफ टाइम का उनको टर्म इम्प्रिजमेंट दिया गया था कि एक बार तुम मर जाओ जेल में रहते हुए और फिर दोबारा से फिर तुम जेल में मर जाओ, मतलब लाइफ इम्प्रिजमेंट उनको दो जीवन का मिला था।
तो और ऐसे भी आप Andaman Nicobar पे जाइएगा काला पानी के जेल में, हमारे टीचर बोल रहे थे तो उन्होंने बताया था कि वहाँ पे हर जगह सावरकर सावरकर ही, मतलब, अ, जेल की दीवारों में, जेल में हर जगह आपको सावरकर सावरकर ही नजर आएंगे। तो सावरकर का देश है, उसको डेवलप होना चाहिए। और हम तो ये आशा करते हैं कि, अ, ग्रीन ट्रि-, ट्रिब्यूनल को मतलब कुछ, अ, बीच का रास्ता निकाल करके इसको अलाउ कर देना चाहिए। तो अभी हमने क्या सीखा, आपको सिर्फ इतना याद रखना है, चार ट्राइब्स, Sentenils और jarwar, मतलब थोड़ा सा, उम, होस्टाइल ट्राइब है, और आपके, अ, ग्रेट अंडमानी और Onge, जिसमें Onge जो है सबसे प्रिस्टीन ट्राइब है। तो इस तरह से आज का जो हमारा टॉकिंग है वो समाप्त होता है। Thank you.